मैं हूं नीरज, आप हैं SHIKSHA SUDHAR के साथ और आज हम बात करेंगे BPSC TRE में फर्जी शिक्षकों की। जी हां, जैसा कि आपको पता है कि बायोमेट्रिक और फेस रिकॉग्नाइजेशन द्वारा अभ्यर्थियों की पहचान की जा रही है कि यही वो अभ्यर्थी है जिन्होंने शिक्षक के रूप में पद पाया और पूरे BIHAR में जोरों शोरों से ये कार्य हो रहा है। इसी क्रम में अखबार की एक खबर से आपको रूबरू कराएंगे, देखकर आप चौंकेंगे। यूं तो आपने पूर्व में भी सुना होगा कि हाथ धोने गया फर्जी शिक्षक वापस लौटा नहीं, पर आपके स्क्रीन पर बायोमेट्रिक में अंगूठा का सत्यापन नहीं हुआ तो भागा शिक्षक खदेड़ कर पकड़ा गया। आपके स्क्रीन पर जो बड़ी खबर है, पूरी खबर से आपको रूबरू कराएंगे। उससे पहले BPSC TRE की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो BPSC TRE 3.0 के लिए किरण पब्लिकेशन ने कई तरह के गाइड उपलब्ध कराए हैं। आपके स्क्रीन पर गणित के साथ सामाजिक विज्ञान और अन्य विषयों के गाइड हैं जो किरण पब्लिकेशन द्वारा उपलब्ध कराए गए हैं। आपको याद होगा कि BPSC TRE 1 और 2 में किरण पब्लिकेशन ने अपना झंडा गाड़ा है। ऐसे में सामाजिक विज्ञान, गणित विज्ञान सहित कई विषयों के लिए बीपीएससी 3.0 के लिए किरण पब्लिकेशन की पेशकश आपके स्क्रीन पर। सामान्य अध्ययन आप देख सकते हैं, प्राथमिक विद्यालय शिक्षक एससीईआरटी के सिलेबस पर आधारित पुस्तक आपके स्क्रीन पर है, जिसे पढ़कर आप झंडा गाड़ेंगे BPSC TRE 3.0 में। कई ऐसी कोचिंग संस्थाएं थी जो कहते थे कि हाथों में पड़ गए छाले हैं, हम BPSC TRE पास कराने वाले हैं, वो फेल हो गए। पर किरण पब्लिकेशन ने लगातार परीक्षा में अपना परचम लहरा रहा है। अगर आप BPSC TRE 3.0 की तैयारी कर रहे हैं तो किरण पब्लिकेशन की ये पुस्तकें आपके लिए रामबाण होगी। अब आगे BPSC TRE में यूं तो आपने पूर्व में भी सुना होगा कि हाथ धोने गया फर्जी शिक्षक वापस लौटा नहीं, पर आपके स्क्रीन पर बायोमेट्रिक में अंगूठा का सत्यापन नहीं हुआ तो भागा शिक्षक खदेड़ कर पकड़ा गया। तस्वीरें आप देख सकते हैं अखबार के हवाले से जो बड़ी तस्वीरें आई हैं, आप देख सकते हैं कि फर्जी शिक्षक सिकंजे में है। खबर से रूबरू कराते थंब इंप्रेशन और चेहरा मिलान का वेरिफिकेशन कार्य चल रहा था। एक शिक्षक ओंकारनाथ के थंब का और चेहरे का मिलान नहीं हो पा रहा था। उन्होंने अपना अपराध स्वीकार करते हुए कहा कि वह बाहर रहते हैं और उनके बदले उनके पिता ने बीपीएससी अध्यापक परीक्षा में किसी दूसरे को बैठाया था जिसे हम नहीं जानते हैं। रिजल्ट आने के बाद पिता ने उन्हें यहाँ भेजा था। अब इस पर नियमानुसार कार्रवाई की जा रही है। सुभाष कुमार सिंह दंडाधिकारी कटिहार के द्वारा ये बात कही गई है। आप स्क्रीन पर तस्वीरें देख सकते हैं। ऐसे में ऐसे में आप इस खबर को देखकर समझ सकते हैं कि फर्जीवाड़ा करना BIHAR में अब आसान नहीं है। फर्जी शिक्षकों को खदेड़ कर पकड़ा जा रहा है। इससे पहले एक शिक्षक का जब थंब नहीं मिला तो हाथ धोने के बहाने वो शिक्षक वेरिफिकेशन सेंटर से फरार हो गया। इस खबर को देख करके जो भी अभ्यर्थी सही अभ्यर्थी हैं वो घबराए नहीं। अगर आपका थंब नहीं मिला है तो मिल जाएगा या आगे उस पर सरकार आपको निर्देश देगी। ये खबर सिर्फ उन लोगों के लिए घातक है जो फर्जी हैं और चाहते हैं फर्जीवाड़ा करके BIHAR में शिक्षक बन जाए। जैसा कि आपको पता है कि SHIKSHA SUDHAR फर्जीवाड़े के खिलाफ लगातार लड़ता रहा है। पीछे भी एसटीटी 2019 हमने इसी फर्जीवाड़े के कारण रद्द करवाया था। आगे बने रहे, जुड़े रहे SHIKSHA SUDHAR के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें।